हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम Subtraction के बारे में पढ़ेंगे। Subtraction मतलब क्या होता है? घटाना। इसमें हम क्या करते हैं, टोटल नंबर में से कुछ नंबर को हम अलग कर देते हैं, उसमें से हटा देते हैं, तो उसको हम Subtraction बोलते हैं। और इसको जो हमारा आंसर होता है उसको हम डिफरेंस बोलते हैं। तो बच्चों इसके कुछ रूल्स होते हैं, जैसे अगर हम किसी नंबर में से उसी नंबर को माइनस करते हैं तो हमारा आंसर हमेशा ज़ीरो होता है, और अगर हम किसी नंबर में से ज़ीरो को माइनस करेंगे तो हमारा आंसर वो नंबर खुद होता है। जैसे कि ये इसके रूल होते हैं। उसके बाद हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं Subtraction के। जैसे सबसे पहले वंस की प्लेस पे जो डिजिट्स होती हैं उनको माइनस करते हैं। फोर में से हमें तीन माइनस करना है तो हमारा आंसर क्या आएगा, वन। और फिर टेंस की प्लेस की डिजिट, जैसे यहाँ पर फाइव माइनस टू है तो आंसर आएगा थ्री। तो इस तरह से थर्टी वन हमारा आंसर हो गया। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन में वंस की place eight minus four four और सिक्स माइनस टू फोर। तो इसी तरह से बाकी के क्वेश्चंस हम थ्री डिजिट के क्वेश्चंस भी कर सकते हैं। Three minus one two, two minus one one और टू माइनस टू ज़ीरो। अब हम ज़ीरो और वन वाले Subtraction करेंगे। जैसे कि थ्री सिक्सटी फोर हमें माइनस करना है नाइन हंड्रेड में से, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, उनको कॉलम वाइज लिखते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, ज़ीरो हटाने के लिए हम उनमें से एक एक नंबर कम कर देते हैं उसको इजी करने के लिए। जैसे six nine hundred minus one तो एट नाइन्टी नाइन और three sixty four minus one तो थ्री सिक्सटी थ्री, दोनों नंबर में से एक एक नंबर माइनस कर देते हैं। अब हम उसको इजीली सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। Nine minus three six, nine minus six three and eight minus three five. तो इस तरह से फाइव थर्टी सिक्स हमारा आंसर हो गया। अब हम यहाँ, यहाँ पर आ, कुछ और एग्जाम्पल कर सकते हैं। जैसे सिक्स हंड्रेड माइनस वन है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन और उसमें से हम टू हंड्रेड फिफ्टी फोर माइनस कर सकते हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा फाइव फोर थ्री, तो थ्री फोर्टी फाइव हमारा आंसर हो जाएगा। इसी तरह से ये बाकी ये क्वेश्चंस हैं, जैसे six hundred nine minus four twenty seven तो नाइन माइनस सेवन टू और टेन माइनस टू एट और फाइव माइनस फोर वन। तो इस तरह से ये हमारा आंसर हो गया। अब हम Subtraction करने के और तरीके सीखते हैं कि अगर हमें आ, मतलब आगे गिनती गिन के, जैसे कि दो नंबर्स को हम गिनती गिन के भी सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर ट्वेंटी थ्री माइनस ट्वेल्व हमें फाइंड करना है तो हम ट्वेल्व से स्टार्ट करेंगे, तो ट्वेल्व के बाद थ्री जोड़ेंगे फिफ्टीन, फिर फाइव जोड़ेंगे ट्वेंटी, फिर थ्री जोड़ेंगे ट्वेंटी थ्री। तो इस तरह से हम आगे की गिनती गिन के भी ऐड काउंट कर सकते हैं। तो three plus five plus three कितना हो गया? इलेवन। तो इस तरह से twenty three minus twelve is equal to eleven. अब हम सब्ट्रैक्ट बाय काउंटिंग ऑन, अब हम फिफ्टीन सिक्सटी थ्री में से फिफ्टीन माइनस करेंगे। तो पहले हम फिफ्टीन प्लस फाइव करेंगे तो कितना होगा? Fifteen plus five twenty, twenty plus twenty forty, forty plus ten, forty plus twenty plus three, तो इस तरह से फोर्टी एट हो गया। तो ये हमारा आंसर यहाँ पर फोर्टी एट हो गया। इस तरह से हम नंबर काउंटिंग करके इनको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। इसके बाद प्लेस वैल्यू को हम यूज़ करके भी Subtraction करते हैं। जैसे seventy eight minus thirty one हमें फाइंड करना है, तो पहले सेवेंटी एट में से थर्टी माइनस कर लिया, फिर फोर्टी एट में से वन माइनस कर लिया, जो हमारा इसका रिजल्ट आया उसमें से फिर वंस की प्लेस माइनस कर ली, तो इस तरह हमारा आंसर फोर्टी वन हो गया। अब जैसे sixty two minus thirty five find करना है, तो सिक्सटी टू में से पहले थर्टी माइनस कर लिया, अब जो आंसर आया उसमें से जो वंस की डिजिट है फाइव वो माइनस किया, तो इस तरह से ट्वेंटी सेवन हमारा आंसर आ गया। इसके बाद हम फोर डिजिट के नंबर को बिना बोरो लिए वाले नंबर को माइनस करना सीखते हैं। जैसे फोर थ्री वन टू को नाइन फोर सेवन थ्री में से माइनस करना है, तो उसके लिए भी सबसे पहले वंस की प्लेस की digit three minus two one, फिर टेंस की place seven minus one six, फिर फोर माइनस थ्री वन, फिर थाउजेंड की place nine minus four five. इस तरह से फाइव वन सिक्स वन हमारा आंसर हो गया। हमेशा याद रखिए बड़े नंबर में से ही हम हमेशा छोटा नंबर माइनस करते हैं। जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन हम करके देखते हैं, तो सबसे पहले वंस की place three minus two one, फिर टेंस की place eight minus six two, फिर फाइव माइनस थ्री टू और सिक्स माइनस फोर टू। तो इस तरह से ये हमारा आंसर हो गया। अब उन इन जो सेकंड क्वेश्चन है उसको हमें पहले वर्टिकली अपनी नोटबुक में लिखना है और फिर माइनस करना है। तो सिक्स माइनस टू करेंगे तो फोर, फिर नाइन माइनस सिक्स करेंगे थ्री, फिर थ्री माइनस वन टू और सिक्स माइनस टू फोर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम फोर डिजिट के नंबर को बिना बोरो लिए माइनस करते हैं। जैसे कि फाइव फोर थ्री टू में से one nine six seven minus करना है, तो अभी हम यहाँ पर एक बोरो ले लेंगे तो टू की जगह पर ट्वेल्व हो जाएगा। तो ट्वेल्व माइनस सेवन, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ट्वेल्व माइनस सेवन हो गया फाइव। अब थ्री की जगह पर टू था तो अब हम इधर से फोर कट करके एक इधर ले लेंगे, तो टू कट करके ट्वेल्व हो गया यहाँ पर। अब ट्वेल्व माइनस सिक्स करेंगे तो सिक्स हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में हम फिर थाउजेंड से एक थाउजेंड इधर लेंगे तो फाइव की जगह पर फोर हो गया और थ्री की जगह पर थर्टीन, तो thirteen minus nine is equal to four. अब हम टोटल Subtraction लिखेंगे, twelve minus seven five, twelve minus six six, thirteen minus nine four और फोर माइनस वन थ्री। तो इस तरह से थ्री फोर सिक्स फाइव ये हमारा आंसर हो गया। इसके बाद हम फिर एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं, जैसे कि यहाँ पर सेवन नाइन ज़ीरो फोर में से थ्री फोर टू एट हमें माइनस करना है। अब फोर के लिए हमें फोर्टीन बनाना है, तो उसके लिए लेफ्ट हैंड साइड में ज़ीरो है, तो उसके लिए हमें और लेफ्ट में जाना पड़ेगा। तो यहाँ नाइन कट करके हम एट लिखेंगे, यहाँ पर टेन होगा, टेन में से एक इधर चला गया राइट साइड में, तो इधर नाइन बचा और टेन प्लस वन फोर्टीन हो गया, तो फोर की जगह कट होके फोर्टीन बचा। तो अब fourteen minus eight six, nine minus two seven, eight minus four four और सेवन माइनस थ्री फोर। इस तरह से फोर फोर सेवन सिक्स ये हमारा आंसर हो गया। अब हम यहाँ पर कुछ एक Subtraction का क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं, जिसे यहाँ पर one five zero zero one में से हमें one three five three minus करना है। उसके लिए पहले हम यहाँ पर फोर लिखेंगे और यहाँ पर टेन हो जाएगा। अब हम एक टेन इधर लेंगे तो इधर नाइन बचा और इधर टेन। अब टेन में से एक कम हो गया नाइन और इधर हो गया वन था तो इधर हो गया इलेवन। तो इलेवन माइनस ये वन होके इलेवन हो गया। अब इलेवन माइनस थ्री एट हो गया और नाइन माइनस फाइव फोर और नाइन माइनस थ्री सिक्स और यहाँ पर फोर माइनस वन थ्री। तो इस तरह से थ्री सिक्स फोर एट ये हमारा आंसर हो गया। इसी तरह से बाकी के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, जैसे यहाँ पर सिमी की माता की उम्र थर्टी वन ईयर्स है, उसकी ग्रैंड मदर की एज फिफ्टी एट ईयर्स है, तो उनकी एज के बीच में डिफरेंस निकालना है। तो डिफरेंस के लिए हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। जैसे fifty eight minus thirty one हम करेंगे तो ट्वेंटी सेवन, ये हमारा आंसर आ गया। इसी तरह से बाकी के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो अब ये क्वेश्चंस हैं मल्टीपल चॉइस, जैसे यहाँ पे what should be added to seventy two to get ninety. Seventy two को नाइन्टी बनाने के लिए उसमें क्या ऐड करना पड़ेगा, तो उसके लिए हमें माइनस करना है, नाइन्टी में से सेवेंटी टू माइनस करना है, तो यहाँ पर हमारा एटीन हमें ऐड करना पड़ेगा। इसी तरह से बाकी के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो ये था बच्चों Subtraction के बारे में। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.